परमेश्वर की धार्मिक्ता जो सूसमाचार में प्रगट हुई रोमियो अधियाए 1, वजन 16 और 17 क्योंकि मैं सूसमाचार से नहीं लचा था इसलिए कि वह हर एक विश्वास करने वाले के लिए पहले यहुदी फिर युनानी के लिए उद्धार की निमित परमेश्वर की सामर्थ है क्योंकि उसमें परमेश्वर की धार्मिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रगट होती है जिसा लिखा है विश्वास से धर्मिजन जीवित रहेगा हमें पर्मेश्वर की धार्मिक्ता को प्राप्त करना ही चाहिए प्रेडित पौलूस मसी के सूसमाचार से लज्जित नहीं हुआ उसने प्रभावसाली रूप से सूसमाचार की गवाही दी हाला कि कई लोगों की रोने का एक कारण यहां है हम पर्मेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करने और अपनी धार्मिक्ता को त्याग करने के द्वारा बचाये जा सकते है प्रेडित पौलूस सूसमाचार से लज्जित क्यों नहीं हुआ सबसे पहले यहां इसलिये था क्योंकि इसमें परमेश्वर की धार्मिता प्रगट हुई थी ग्रीक में सुसमाचार, यूगे लियोन का अर्थ है सुसमाचार जब येश्वर मसी का जन्म बैतलेम में हुआ, तो परमेश्वर ने दूत ने प्रगट होकर उन चरवाहों से कहा, जो रात में अपने जुंड की रखवाली कर रहे थे आकास में प्रमेश्वर की महिमा और प्रुत्वी पर उन मनुश्य में से जिसने वहाँ प्रसन है, शान्ती हो प्रभुकेसु समाचार ने हमें सारे पापों से बचाया और संसार के पापों को धो दिया येश्व ने हमारे सारे पापों को धो दिया उन्होंने स्वयम उन लोगों के सारे पापों को धो दिया जो धिलों में खीडों की तरफ उस्वसाते थे और जिन्होंने कीचड में पाप किया था सबसे पहले प्रेदित पौल उसने कहा कि प्रमेश्वर की धार्मिक्ता सुसमाचार में फ्रगट हुई थी प्रमेश्वर की धार्मिक्ता उस सुसमाचार में फ्रगट हुई जिसने हमारे सारे पापों को मिटा दिया प्रमेश्वर की धार्मिक्ता ने हमें संत और धर्मी बनने की अनुमती दी इसने हमें अनंत जीवन प्राप्त करने और पाप रहित होने की भी अनुमती दी मनुश्य की धार्मिक्ता क्या है? जब हमारे पास घमंड करने के लिए कुछ हो तब हम लोग परमेश्वर के सामने खुद को दिखाना पसंद करते हैं अच्छे कर्म करने का अपना अभिमान इकटा करना मनुश्य की धार्मिक्ता को वीचित रखता है हाला कि येश्वर के धर्मी कार्य ने हमें हमारे सभी पापों से बचाया जिससे परमेश्वर की धार्मिक्ता सूसमाचार में प्रगट हुई यहां परमेश्वर की धार्मिक्ता है इन दिनों ज्यादातर मसेही परमेश्वर की धार्मिक्ता के सुसमाचार को जाने बीना सुसमाचार का प्रचार करते हैं और वे कहते हैं येशु पर विश्वास करो और तुम बच जाओगे और अमीर बन जाओगे हाला कि ये परमेश्वर की धार्मिक्ता के सुसमाचार की शिक्षाय नहीं है सुसमाचार किसी भी चीज से अधिक लोग प्रिय प्रतित होता है परनतो अधिकान से लोग अगनानी है और सुसमाचार को नहीं समझते हैं यहां इस तथ्ये के समान है कि बाइबल सबसे ज़्यादा भिखने वाली किताब है, लेकिन अभी वी लोग वास्तों में इसके विशे वस्तु को नहीं जानते हैं। इस जगत में सबसे किम्ती और लावकारी चीज है सुसमाचार जो परमेश्वर ने हमें दिया है। क्योंकि उसमें परमेश्वर की धार्मिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रगट होती है। परमेश्वर के वचन का अभ्यास में लाना वैसे दिखाते हैं और परमेश्वर के उपहार को अस्विकार करते हैं वे उसकी धार्मिक्ता को अस्विकार करते हैं। उनको पहना दिये। प्रतम मनुष्य आदम ने शैतान की चाल में फसकर परमेश्वर के विरुद पाफ किया। आदम और हवाने पाफ करने की ठीक बाद अंजिर के पत्तों के आपस में सिलकर और अपने लिए कपड़े बना लिये थे। सिली हुए अंजिर के पत्तों से बने वस्तर, खाल से बने वस्तरों से बिलकुल विप्रित थे। यह मनुष्य की धार्मिक्ता और परमेश्वर की धार्मिक्ता के बीच का अंतर था। पत्ति अध्यायतीन वचन साथ में लिखा है। क्या आपने कभी मूली के पत्ते तोड़े हैं ? हम कॉरियाय मूली से मूली के पत्ते काटते हैं और उन्हें सुखाने के लिए चावळ के भूसे के साथ जोड़ते हैं। हम सरद्यों में उनके सात बीन पेस्ट स्टू पकाते हैं, यह हम बहुत सवादिष्ट है। आदम और हवा ने पाप करने के बाद अंजीर के पत्तों को एक साथ जोड़ा और वस्तर बनाए इस तरह के कुरुतिय अच्छे कर्म, आत्म परिक्षन और आत्म बलिदान मानो धर्मिक्ता का गठन करते हैं यहां आत्मिक धर्मिक्ता है, परमेश्वर की धर्मिक्ता नहीं यहां तत्य की उन्होंने अंजीर के पत्तों से अपने वस्तर बनाए ये पर्मेशुर के सामने अपने अच्छे कामों के साथ अपने पापों को छिपाने की कोशिस करके गर्वों के पाप को दर्शाता है। अपनी धार्मिक्ता, अपनी भक्ति, आत्म बलिदान, आत्म परिक्षन, सेवा और पश्चतात की प्रात्नाओं को एक वस्तर में बांधना और अपने मन में पापों को इसके साथ ढगना मुर्ति पुजा है, जो परमेश्वर के सामने व्यक्ति के गर्व को दर्शाय करता है अजियों से बने कपड़े ज्यादा देर तक नहीं टिकते, जो लोग अंजिर के पत्तों को एक साथ सिल लेते हैं और वस्तर बनाते हैं, अर्थाद जो अपने कर्मों से परमेश्वर की अच्छी तरस से सेवा करके धर्मी होने का प्रयास करते हैं, वे स्वर्ग के राजिम करते हैं, अपने कर्मों की धर्मिक्ता से पापों की माफी प्राप्त नहीं कर सकते। जब आदम और हवा ने अंजिर के पत्तों से वस्तर बनाकर अपने पापों को छिपाने की कोशिश की, तो परमेश्वर ने आदम को बुलाया, आदम, तुम कहा हो। उसने वाटी काके पेडों में चिप कर कहा, मैं डर गया, क्योंकि मैं नंगा था, और मैंने अपने आप को चिपा लिया, क्या पाप करने वाला व्यक्ति पेडों के बीच चिपने की कोशिश करता है? पेड अक्सर बाइबल में पूरुशों को सुचित करते हैं जिसके मन में पाप है वहां अपने आपको लोगों के बीच चुपाने की कोशिश करता है वहां बीच में बैठना पसंद करता है नकि बहुत पीछो या कलीसिया के सामने जहां कई लोग एक साथ ही कटा होते हैं क्यों? क्योंकि वहां खुद को लोगों के बीच चुपाना चाहते हैं हाला कि वह अपने पापों को परमेश्वर के सामने नहीं चिपा सकता उसे अपनी धार्मिक्ता को त्याग कर और प्रभू की धार्मिक्ता में विश्वास करके अपने पापों की माफी प्राप्त करनी चाहिए जो लोग असपस्ट विश्वास रखते हैं और जो सत्य में विश्वास नहीं करते हैं वे लोग भी खुद को उसी तरह के लोगों के बीच चिपाते हुए स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करना चाहते हैं। लेकिन जो लोग अपने अच्छे कर्मों से अपने पापों को चिपाने की कोशिश करते हैं, उनके साथ उसका अंत्र नरट में होगा। परमेश्वर के सामने पापियों को पापियों के रूप में प्रगट होना चाहिए और स्वयम को परमेश्वर के हाथों में सौंप देना चाहिए। परमेश्वर ने आदम से पूछा, जिसने अंजिर के पत्तों से वस्तर बनाये थे, तूने फल क्यों खाया, तुम्हें किसने सिखाया और खिलाया, यह परमेश्वर जिस त्रीकों तूने मेरे संग रहने के लिए दिया है, उसने उस वरुक्स में से मुझे दिया, और मैंने खालिया, हवा, तुमने ऐसा क्यों किया, सर्प ने मुझे भैकाया और मैंने खालिया, तब यह परमेश्वर ने स्वर्प से कहा, तुने जो यह किया है, इसलिए तू सब घरेलू पसुओ, और सब बनेले पसुओ से अधिक सापित है, तू पेट के बल चला करेगा, और जि एक समान हो, आजकल जूटे भविश्य वक्तावी जूटे सुसमाचार का प्रचार करते हुए कहते हैं, आग पराप्त करो, जो लोग उनके द्वारा बहक जाते हैं, उनके साथ भी जूटे भविश्य वक्ताव के समान विवहार किया जाएगा, और विनरक में जाएंगे, परमेश्वर ने आदम और उसकी पतनी के लिए चमड़े के अंगर के बना कर उनको पहना दिये, प्रभो ने सोचा, मैं आदम और हवा को अकेला नहीं छोड़ूँगा, जिन्होंने सर्तान के बकावे में आकर पाप किया था, मैंने मुल रूप से उनके स्वरूप में मनु और उसके चमड़े से अंगर के बना लिये और आदम और हवा को अंगर खा पहना दिया, उसने इसे हमारे उध्धार का प्रतिक बनाया, वास्तों में अंजिर के पत्तों से बने पौदों के वस्तर एक दिन भी नहीं चल सकते थे, और उन्हें बार बार ठीक करना पड़ता परमेश्वों ने आदम और हवा को यह कहते हुए अनंत जीवन दिया, तुम आदम और हवा, आओ, मैंने पश्रु की खाल का नया अंगर खा बनाया है, उसे पहन लो, यहां उस जानवर की खाल है जो तुम्हारे लिए मरा. परमेशो ने आदम और हवा को नया जीवन देने के लिए परमेशो की धारमिक्ता से आशुशी त्वचा के अंगर के से आदम और हवा को कपड़े पहिनाए यहुआ परमेशो ने आदम और उसकी पतनी के लिए चमड़े के अंगर के बनाए और उन्हें पहिनाया ठीक वैसे ही जैसे परमेश्रों ने विश्वास्यों को अपनी धारमिक्ता का उद्धार दिया है। परमेश्रों की धारमिक्ता में विश्वास करते हैं तो परमेश्रों हमें पापों की माफी देता है। हे भाईयो मेरे मन की अभिलासा और उनके लिए परमेश्रों से मेरी प्रातना है कि वे उद्धार पाए। क्योंकि मैं उनकी गवाई देता हूँ कि वे उनको परमेश्रों के लिए धून रहती है परन्तु बुद्धिमानी के साथ नहीं। क्योंकि वे परमेश्रों की धार्मिक्ता से अंजान होकर और अपनी धार्मिक्ता स्तापित करने का यतने करके परमेश्रों की धार्मिक्ता के अधिन्ना होए। क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धार्मिक्ता के निमित मसी व्यवस्ता का अंध है इसलिए इसराइलियों ने परमेश्व की धार्मिक्ता की उपेक्षा करते हुए अपनी धार्मिक्ता को स्तापित करने के लिए अपने विदिवात पर जोड़ दिया परमेश्व ने मनुश्यों को पाप के प्रती सजाग करने के लिए विवस्ता दी है लोगों को दस आगनाओं के माधियम से पाप का गनार हुआ है और परमेश्व के उध्धार की धार्मिक्ता में विश्वास करके पाप की माफी प्राप्त होती है जो उन्हें तंबू की बली प्रता के मातियम से उनके पापों से बचाता है इसलिए तंबू के पाप बली का ताटपर यह है कि येश्व नए मियम में परमेश्व का प्रती निदी है हाला कि इसराइल परमेश्व की इस धार्मिक्ता को नहीं जानते है येशु ने बापतिस्मा क्यों लिया? देखो, यहाँ परमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाप उठा ले जाता है। देखो, यहाँ परमेश्वर का मेमना है। उसने सभी पापों को उठा लिया और पापों के प्रायश्वित के लिए गूरूस पर चड़ाया गया। हलाकि इस्राइल ने विश्वास नहीं किया कि येश्व पाप्यों का संपूर्ण उधार करता बन गया इस्राइलियों ने अपने आपको परमेश्वर की धार्मिक्ता के आधिन नहीं किया है लेकिन येशु हर विश्वास करने वालों के लिए हर्मिक्ता के लिए व्यवस्ता कांध है व्यवस्ता के अंद का अर्थ है कि येशु ने जगत के सारे पापों को धो दिया सारे विश्वासियों को पवित्र करने के लिए मसी ने व्यवस्ता के श्राप का न्याई सहा था उसने व्यवस्ता के श्राप को समाप्त कर दिया येश्व ने सारे लोगों को उनके पापों से चुड़ाया इस प्रकार उसने सारे लोगों को उनके पापों से बचाया उसने अपने बप्तिस्मा और कुरूस पर चड़ाये जाने की द्वारा इस जगत के पापों को दूर करके व्यवस्ता के शाप के न्याई का अंत किया उसने हमें न्याय और व्यवस्ता के शाप से पूरी तरह से बचाया यहां व्यवस्ता का अंत और पर्मेश्वर के उधार की धारमिक्ता की शुरुआत थी युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले की द्वारा बप्तिस्मा लेकर येशु ने संप्रून रूप से जगत के पापो को दूर कर दिया और कुरूस पर चले गए यदि कोई व्यक्ति येशु के उधार पर विश्वास करता है तो यहां कैसे संबव है कि उसके रिदे में पाप हो क्योंकि विश्वास से विश्वास के द्वारा परमेश्व की धार मिक्ता प्रकट होती है येशु का बापतिस्मा और लहू परमेश्वर की धारमिक्ता रही है परमेश्वर की धारमिक्ता में विश्वास करना येशु के बापतिस्मा और लहू में विश्वास करना है परमेश्वर की धार्मिक्ता उचित तरीके से येश्व के बप्तिस्मा के द्वारा पूरी हुई थी मैं चाहता हूँ कि आप इस पर विश्वास करे तब आप अपने सारे पापों से बच जाओगे येश्यू के बप्तिस्मा के द्वारा पाप रहित बनने के लिए पाप योगों धार्मिक्ता दी गई थी इसके अलावा परमेश्वर के न्याय की धार्मिक्ता येश्यू का कुरूस पर चड़ाया जाना था मसी विवस्ता का अंध है परमेश्वर का न्याय उन लोगों के लिए आएगा जिनका न्याय तब तक नहीं हुआ जब तक व्यवस्ता मौजूद है परमेश्वर की व्यवस्ता पाप को प्रड़ट करती है और साबित करता है कि पाप की मजदूरी मृत्यू है एक अभिशाप और नरग है इसलिए येश्व के बप्तिस्मा और कुरूस पर लहू ने व्यवस्ता के अभिशाप को समाप्त कर दिया येश्व ने हमारे सारे पापो को उठा लिया और सब धार्मिक्ता को पुरा करने के लिए व्यवस्ता का अंत कर दिया मुर्खों ने अपनी मशाले को लिए परंतु अपने साथ तेल नहीं लिया आईए मत्ती अधियाए 25 वचन एक से तिरा को देखे यहां दस कुवारिय द्रस्तांथ है जो अपने दुलहे हमारे प्रभु के आग्मन की प्रतिक्सा कर रही थी आईए वचन की माधियं से देखे की परमेश्वर की धार्मिक्ता क्या है तब स्वर्ग का राजिय उन दस कुवारियों के समार होगा जो अपनी मशाले लेकर दुलहों से भेट कराने को निकली उनमें पाँच मुर्ख है और पाँच समझदार थी परंतु समझदारों ने अपनी मशालों के साथ अपनी कुपियों में तेल भी भर लिया जब दुलहों ने आने में देर हुई तो वे सब उंगने लगी और सो गई आधि रात को धुम मची देखो दुलहा आ रहा है उसने भेट करने के लिए चलो तब वे सब कुमारिया उठकर अपनी मसाले ठीक करने लगी और मुर्खों ने समझदारों से कहा अपने तेल में से कुछ हमें भी दो क्योंकि हमारी मसाले बुजी जा रही है परंतु समझदारों ने उत्तर दिया कदाची तिया हमारे और तुम्हारे लिए पुराना हो दूसरी कुमारिया भी आकर कहने लगी हे स्वामी हे स्वामी हमारे लिए द्वार खोल दे उसने उत्तर दिया मैं तुमसे सच कहता हूँ मैं तुम्हे नहीं जानता इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो ना उस घड़ी को यहां लिखा है कि स्वर्ग का राजिय उन दस कुवारियों के समान है जो अपनी मसाले लेकर दुलोज से मिलने के लिए निकली थी स्वर्ग के राजिय में कौन प्रविश करता है दस कुवारियों में से किसने स्वर्ग के राजिय में प्रविश किया कुछ कुवारिया जो येश्यू पर विश्वास करती थी फिर भी स्वर्ग के राजमे प्रवेश करने में शक्सम क्यों नहीं थी प्रभु उप्रवत भाग के माध्यम से हमें बताते हैं दस में से पांच कुवारिया मुर्ख थी और अन्य पांच बुद्धिमान थी में तेल पवित्रा आत्मा को दर्शाता है मुर्ख ने क्या किया उन्होंने अपनी मशाले तो ली परंतु तेल नहीं लिया एक व्यक्ति जो येश्यू पर विश्वास करता हो लेकिन जिसका नया जिन्म नहीं हुआ है वहां समर्पित रूप से कलिश्य में जा सकता है हर कोई कहता है मेरी कलिश्य वास्तों में रुडिवादी है इस दुनिया का हर मसीही ऐसा कहता है उन्हें संस्तापक पिता और उनके संप्रदायों के कुछ पात्रों पर बहुत गर्व है जो मुर्ख थे वे अपनी मशाले ले गए और अपने साथ तेल नहीं लिया परंतु बुद्धी मानियों ने अपनी मशालों के साथ अपने बरतनों में तेल लिया मनुष्य क्या है मनुष्य परमेश्यों के सामने पात्र है वहां धूल है मनुष्य धूल से बना है मनुष्य जाती एक ऐसा बर्तन है जिसमें परमेश्वर समा करते हैं गुद्धी मानियों ने अपनी मशालों के साथ बर्तनों में तेल भी लिया जिन मुर्क कुवारियों के पास केवल मसाले थी लेकिन तेल नहीं था उन्होंने अपनी भावनाओं को जलाया बाइबल हमें बताती है कि ये शुपर विश्वास करने वाले लोगों में से कुछ बुर्क कुवारिया है वे अपनी मसाले तो लेते हैं लेकिन तेल नहीं लेते उनका मतलब है कि उनका नया जिन्म नहीं हुआ है क्या बिना तेल की बाती लबे समय तक चलती है यहां हमें यहां जानना चाहिए कि बिना तिल की मशाल जल्दी जल जाती है चाहे उसकी बाती कितनी भी अच्छी क्यों नहो वे विश्वासी जिन्होंने अभी तक नया जन्मन नहीं पाया है उनमें सबसे पहले प्रभु के प्रती प्रेम की तीवर भावना है यहां लगबग चार या पांच साल तक चलता है बाद में प्रभु के लिए उच्छाहिप प्रेम बुझ जाता है उन्हें यह समझना चाहिए कि उनके पास पाप की माफी नहीं है जिनका नया जन्मन नहीं हुआ है या बिना तिल यानि की पवितर आत्मा के है वे इस बात की बाते करते है मैं बहुत समय पहले अच्छा विश्वास ही हुआ करता था मैं पहले अच्छा था लेकिन अब नहीं तुम जल्दी ही मेरे जैसे बन जाओगे वे जुटे वविश्य वक्ता और जुटे संत है जो नया जिन में लिए बिना धार्मिक जीवन जीत है उनके पास उद्धार का विश्वास होना चाहिए क्योंकि उनका विश्वास तेल यानि की पवितर आत्मा पर आधारित नहीं है उनका विश्वास के वर उनकी भावना उपर आधारित होता है उन्हें येश्यु मसी के पानी और लहु में विश्वास करके उद्धार प्राप्त करना चाहिए और एक उपहार के रुप में परमेश्वर का तेल प्राप्त करना चाहिए बाती मनुश्य रिदे को दर्साती है उपरोगत भाग में कुवारिया दुलहे की प्रतिक्सा करती है यहां हमें इसराइलियों की सांस्कृतिक पुष्ट भुमी को अच्छी तरह से समझना चाहिए रात में उनकी शादी की रस्मे होती है और यहां दुलहे के आने पर शुरू होती है इसलिए दुलहन को अपने दुलहे की प्रतिक्सा करनी चाहिए इसराइलों का विवा समारो ऐसा ही था जब दुलहे के आने में देर हुई तो वे सब उंगने लगी और सो गई वहां सोर हुआ और देखो दुलहा आ रहा है तब वे कुवारिया उठी और अपनी मसाले ठीक करने लगी जब वे दस कुवारिया दुलहे का इंतजार कर रही थी तब दुलहा दुम मचाता हुआ है देखो दुलहा आ रहा है तब वे सब कुवारिया उठकर अपनी मसाले ठीक करने लगी और मुर्खों ने समझदारों से कहा, अपने तेल में से कुछ हमें भी दो, क्योंकि हमारी मसाले बुजी जा रही है मुर्ख हमेशा निर्बूद होते हैं, उन्हें दुल्हे के आने से पहले तेल तयार करने और रखना चाहिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि मशाल की बाती कितनी कमजोर है, तेल वाली मसाले बुजीती नहीं है मुर्ख कुवारिया जिनके पास बिना तेल की मसाले थी, वे केवल बाती जलाती थी, इसका मतलम है कि केवल उनके रिदे जले थे मुझे नया जन्म लिना है नया जन्म पाए व्यक्तिसा जीवन जिना है और पवित्र आत्मा से भरना है वे इस तरह अपने दीलों को जलाते हैं हमारे बचपन के समय कैरोसिंक के दिये रात में कमरों में रौसनी काते थे यदि हम दिये को कागस की एक पट्टी जलाने देते हैं तो यहाँ पलक जपक तहीं जल जाएगा आग एक फुट से अधिक लंबी और बहुत तेज होगी लेकिन यह तुरंत बुझ जाएगी मुर्क कुवार्या जो नरक में जाती है वे वो है जो बिना तेल के अपने दिलो यानि की भावनावों को जलाती है और जिनके विश्वास की आग तब बुझ जाती है जब उन्हें वास्तों में प्रभू से मिलना होता है उनके अंदर पवित्र आत्मा नहीं है वे सोचते हैं कि उनके पास पवित्र आत्मा नो होने के बावजूद भी वे सही तरीके से विश्वास करते हैं आओ, जल्टी हुई आत्मा, आओ वे एक बड़ी हल्चल में है फिर महिलाय नूर्थ्य करती है वे इसे पवित्र आत्मा का नूर्थ्य कहते है वे अपने स्तनों को लहराते हुए कहती है आओ, कृपिया आओ वे मुर्क और पागल है यदि हमारे पास अभी भी उद्धार करता के सामने पाप है तो हम मुर्क है बले हम ये शुपर विश्वास करे लेकिन यदि हमारे रिदे में पाप है तो हम मुर्क कुवारियों के समान होंगे मुर्क कुवारी कभी मत बनिये प्रभु कैसे उस दुल्हन से विवा कर सकता है जिसके अंदर पाप है यह वा पवित्र परमेश्वर है दुल्हा परमेश्वर और परमेश्वर का पुत्र है, जिसमें कोई पाप नहीं है, परमेश्वर हमारा दुल्हा है, हलाकि आप पाप के लिए बहुत परमेश्वर से मिलने की कोशिश कैसे कर सकते हैं, क्या आप अपने रिदे में पाप के साथ परमेश्वर से मिलना चाहते ह ये बहुती तुछ और मुर्कता पुर्णबात होगी येशु हमारा दुल्हा जगत में आया और उसने दुल्हनों को पवीत रखिया उसने अपने बक्तिस्मा के द्वारा उनके सारे पापों को धोकर अपनी दुल्हनों को धर्मी लोगों में पतल दिया उसने उन्हें अपनी दुलहन के रुप में चुना जब समय पूरा हो गया तो उनमें से पांच ने कहा कुरुपिया चलो खाला कि उनमें से पांच अभी भी अंधेरे में खड़ी थी जब उनके चेहरे काले हैं तो वे विवा समारों कैसे कर सकते हैं दुलहा आया और बोला कैसी हो तुम बात की पांच दुलहनों के चेहरे उनके पापों के कारण काले हो गये थे वे गहरे दुख में थे क्योंकि उनके पाप उनके रिदयों में यहां वहां जुड़े हुए थे प्रभु कैसे उन दुलहनों से इससे प्यार करता है और उसकी सभी कमजोरियों और पापों को धो देता है। अपना सरीर दिया और वचन देदारी हुआ और अनुग्र और सच्चाई से परिप्रूण होकर हमारे बीच में डिरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता के एकलोते की थी में युहन्ना अधियाए एक वचन चौदा प्रभू ने स्वयम हमारे सभी पापों को दुर किया ताकि हमें प्रभू में विश्वास करके अनुग्र, सच्चाई और पात की माफी की परिप्रूणता मिले। दुल्हे ने यरदन नदी में अपनी सभी दुलहनों के पापों को दुर किया। प्रभू ने कुरूस पर उनके स्थान पर न्याई को उठाकर अपनी की मसाले पुजी जा रही थी। क्या हम पवित्र आत्मा को साजा कर सकते हैं? क्या हम पवित्र आत्मा को पैसे से खरीद सकते हैं? क्या हम पाप की माफी को अच्छे कर्मों, युग्यता या पैसे से खरीद सकते हैं? बुद्धिमारों ने उन्हें जागरुती सेवा प्रच सेवाए, रुडिवादी कलिस्या में जाने और बार-बार प्राथना करने से उन्हें कुछ मिलेगा। लेकिन चाहे कुछ भी हो, कोई भी व्यक्ति पूत्वी की किसी भी चीज से परमेश्वर में दी हुई पाप की माफी को खरीद नहीं सकता है। मुर्क अपनी भावनाओं को तब तक जलाने की कोशिश करते हैं जब तक की वे प्रभू के सामने खड़े नहीं हो। तेल यानि की पवीत्र आत्मा तयार किया था, वे विवा के बोज में गई। सब कुछ तयार करने के बाद दुल्हा दुलन से मिला। क्यों उसने दरवाजा बंद किया। येश्वर ने केवल ऐसे ही पाँच कुवारियों को नहीं चुना। बाइबल में पाँच संख्या का अर्थ अनुग्र है। पाँच कुवारिया उन लोगों को दर्शाती है जिनके पास अनुग्र से पाप की माफी है और परमेश्वर के अनुग्र और धार्मिक कारियों में विश्वास करते हैं। और प्रभु की उस धार्मिक्ता पर विश्वास करते हैं जो उन्हें धर्मी बनाती है। प्रभु के राज्ये की प्रतिक्सा करते थे और जिनके रिदे में वास्तों में पाप की माफी थी। यहोवाने वाइदे के वचन कहे। मन फिराओ और तुम में से हर एक अपने अपने पापों की शमा के लिए येश्व मसी के नाम से बक्ति स्माले। तो फिर हमारे पापों की माफी के बाद क्या होगा। पैबल कहती है तो तुम पवित्र आत्मा का दान पाओगे। यदि आप परमेश्र की धार्मिक्ता का सुसमाचार प्राप करते हैं तो आपकी रिदे के पाप वास्तों में मिटा दिये जाएंगे और पवित्र आत्मा आपकी पास आएगा। हम सारे लिक रूप से परमेश्र की पवित्र आत्मा को मैसूस नहीं कर सकते। फिर भी पवित्र आत्मा मौजूद है। हम कह सकते हैं कि हमारे पास कोई पाप नहीं है क्योंकि हमारे दिलों में पवित्र आत्मा और परमेश्र का वचल है। यहां वास्तों में मौजूद है, वह जो परमेशुर की धार्मिक्ता को प्राप्त करता है, वह धर्मी बन जाता है, फिर बले ही वह कमजोर हो, हलाकि जिसके पास प्रभु की धार्मिक्ता नहीं है, वह पापी रहता है, क्योंकि उसी में परमेशुर की धार्मिक्ता प्रगट प्रभुपानी और लहु के द्वारा आया उसने अपने बप्तिस्मा के द्वारा हमें हमारे पापों से बचाया जब उसने बप्तिस्मा लिया तब उसने हमारे सारे पापों को दूर कर दिया और अपना लहू भागर हमारे सब पापों के लिए जो न्याय था उसे प्रापत किया प्रेरित युहना, पत्रस पर पॉलुस इस बारे में क्या कहते हैं वे पूरी तरह से येशु के मास और लहू के बारे में बात करते हैं वियेश्यू के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके लहू के बारे में बात करते हैं मत्य अधियायत 3 वचन 13 और 17 स्पष्ट रुप से येश्यू के बप्तिस्मा का वरण करता है येशु ने पाप ये को पाप रहित करने और यर्दन नदी में जगत के सारे पाप को धुने के लिए बाप्तिस्मा लिया था आईले पहला पत्रस अध्याय तीन वचन इकिस की और देखते हैं पत्रस गवाई देता है कि उसका बप्तिस्मा उध्धार का प्रतिबिम है कि दाहिनी और बैठ गया और स्वर्ग दूद और अधिकारी और सामर्थी उसके अधिन किये गए ऐसा लिखा है कि उसी पानी का द्रस्टांद भी अर्थाद बप्तिस्मा येशु मसी के जी उठने के द्वारा अब तुम्हें बचाता है येशु का बप्तिस्मा जो उसके सरीर के द्वारा हमारे सारे पापो को ले लेता है वो हमारे उध्धार का प्रमाण है यह तत्य है कि उसने कुरूस पर लहू बहाया इस बात का प्रमाण है कि हमें हमारे पापो के लिए दंडित किया गया था क्या आप देख सकते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ इसलिए बाइबल कहती है कि येशु ही वह है जो पानी लहू और पवित्र आत्मा के द्वारा आया था पहला योहना अधियाई 5 वचन 6-9 येशु को मनुश्य के सरीर में जगत में भेजा गया और हमारे सब पापों को उसी प्रकार उठा लिया जिस प्रकार महायाजक हारुम ने अपने लोगों के पापों को दुर करने के लिए बलिदानों पर हाथ रखे थे पानी वह द्रस्टांथ है जो हमें बचाता है यानि की बप्तिस्मा लिखा है कि यहां गंदी दे को दुर करना नहीं है इसका अर्थ यहां नहीं है कि पाप की माफी प्राप करने के बाद हम पाप नहीं करते हैं हम येशु के बप्तिस्मा पर विश्वास करने के द्वारा पाप की माफी प्राप करते हैं तो कैया हम सरीर के साथ पाप नहीं करते हैं? हाँ, हम करते हैं. बहुत से लोग पाप की माफी को गलत समझते हैं और ऐसी बाते कहते हैं, यदि तुम्हारे रिदे में कोई पाप नहीं है, तो तुम फिर से पाप नहीं करोगे. यहां एक गलत फैमी है. भाइबल कहती है नी संदे पृत्वी पर कोई ऐसा धर्मी मनुष्य नहीं जो बलाई ही करे और जिससे पाप न हुआ हो सबब देशक अध्याय साथ उचनवीस दे अभी भी कमजोर है यह तब तक कमजोर है जब तक यह मर नहीं जाता यह तब तक पाप करता है जब तक वह मर नहीं जाता इससे सरीर के मैल को दूर करने का अर्थ नहीं है परन्तु सुद्ध विवेक से परमेश्वर की वस्मे हो जाने का अर्थ है येशु की बप्तिस्मा और लहू में हमारे विश्वासों के द्वारा हमारा वीवेक परमेश्वर के प्रती अच्छे वीवेक में बदल जाता है प्रभु ने अपने बक्तिस्मा के द्वारा हमारे पापों को ले लिया है और इस पत्याप पर हमारे विश्वास के द्वारा हमारा वीवेक परमेश्वर को हमारा प्रभु और उद्धार करता कह सकता है हमारे रिदय के लिए येश्यू का बप्तिस्मा और लहू आत्मिक पोशन है रिदय के लिए पोशन येश्यू का बप्तिस्मा और लहू है रिदय के लिए पोशन और हमारे पापों को धोने वाले प्रती रूप येश्यू का बप्तिस्मा है इस प्रकार प्रेरित पत्रस ने कहा कि बक्तिस्मा प्रती रूप है जिसने हमें बचाया आईए पहला पत्रस अधिया एक बचन 22 और 23 को देखे अतह जबकि तुमने भाईचारे की निस्कपट प्रिती के निमिट सत्य के मानने से अपने मनों को पवित्र किया है तो तन्दमन लगा कर एक दुसरे से अधिक प्रेम रखो क्योंकि तुमने नास्वर नहीं पर अविनाशी बीच से परमेश्वर के जीवते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा नया जन्म पाया है हमें येश्वर के बप्तिस्मा और उसके लहू में विश्वास करने के द्वारा नया जन्म पाया है और सभी पापों की माफी प्राप्त की है हम परमेश्वर के लिखीत वचन पर विश्वास करके नया जन्म पाते है हमारा नया जन्म परमेश्र के जीवते और सदा ठहरने वाले वचन के द्वारा हुआ है हालेलुया नया जन्म उस वचन के माध्यम से होता है जो हमेशा ठहरता है परमेश्र का वचन सिध्धान्त है जो एक मापने वाली छड़ी को दर्शाता है यहाँ उध़ार का मान दंड है प्रमेश्वर के उध़ार को नापने वाला मान दंड कभी नहीं बदलता यहना बपतिस्मा देने वाले ने यहना अज्या एक वचन 39 में खा है देखो यहाँ प्रमेश्वर का मेमना है जो जगत का पाफ उठा ले जाता है परमेशुर का मेमना जिसने यरदन नदी में बप्तिसमा लिया था वह सच्ची जीवन की रोटी है जो अपने मास और लहू से हमें बचाती है हम परमेशुर के वचन पर विश्वास करने के द्वारा पवित्र किये गए हैं और बचाये गए हैं बाइबल कहती है अतहा विश्वास सुनने से और सुनना मसी के वचन से होता है और क्योंकि उसमें परमेशुर की धार्मिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रगट होती है जैसा लिखा है परमेशुर से धर्मी जन जीवित रहेगा हम सू समाचार पर विश्वास करने के द्वारा धर्मी बन सकते है क्या आपको पवित्र किया गया है? आमिन क्या आपके अंदर कोई पाप नहीं है? यह सू समाचार है सुप संदेश, ग्रीक में यूगेलियों परमेशुर की धार्मिक्ता क्या है? यह सच है कि प्रभु ने हमें अपना मास और लहू देकर हमारे सभी पापों को मिटा दिया परमेशुर की धार्मिक्ता ने हमें पवित्र होने दिया परमेशुर की धार्मिक्ता यह है कि येशु जो पाप रही था उसने जगत के पापों को उठा लिया और पापियों के लिए कुरूस पर चड़ाया गया यहाँ पानी है येशु का बप्तिस्मा जिसने जगत के सब पापों को शुद्ध किया परमेशुर की धारमिक्ता इस तत्य के माध्यम से दी गई है कि येशु ने अपने बप्तिस्मा और सूली पर चड़ाये जाने के द्वारा दुनिया के पापों को दूर किया परमेशुर की धारमिक्ता में उसका बप्तिस्मा और मृत्यु शामिल है और कुरूस हमारे न्याय का प्रतिक है यहाँ परमेश्वर की धार्मित्ता है जो सुसमाचार में प्रगट हुई